मैं अपने गुरिया राने के सर में तेल डाल दू? सारी दुनिया के पेरेंस अपने बच्चों की हेल्प करते हैं कि वो बाहर जाके सेटल हो सकें और हमारे आ मुहपत का मतलब है सर में तेल डाल दो चल अपा के पास इतने पैसे? अब आपने घर के बच्च्टी जहां रिष्टे कमजोर हो जाएं वहां घर टूट जाते हैं ऐसे टूटे हुए घर का मुझे क्या करना है? आप जरा रिष्टों को मजबूत कीजिए घर की दीवारों और छटों को तो हम मजबूत बनागी देंगे मॉडिल स्टील आओ एक मजबूत घर बनाते हैं जी असलाम अलेकुम नाजरीन मैं हूँ शाहिद मिया प्रोग्राम ख़ाबों से तबीग तक के इस सफर में मेड इन पाकिस्तान एंड प्लीविंग पाकिस्तान के कॉंसेट के साथ पावर्ड बाई मॉडल स्टेल गूर्प आफ कंपनी जैसे कि आपको बता है कि एशन ट्रेड टिवी की रुआयत है कि हम हमेशा ही आपके साथ ऐसी परसनलिटीज को ऐसे स्टार्स को बलके सूपर स्टार्स को मलवाते हैं पूंने नासिव अपने मुलक के लिए बहुँ ज़ाता खिद्मा शर था इंजाम दी होती है अपने शूपे में रहत वे काला मुकाम हासल किया होता है उनके ख्द्माब उनके अपनी इंडस्ट्री के लिए एक आज आस होती है हमारे लिये और हमारा मेकसर पाकसान के soft image को nationally और internationally पर्मोट करना है बिला तफ्री और इसी कोशिश में हम और हमारा दारा Modestry Group of Company के इस तावुन से इस कोशिश में हमेशा गामजन रहती हैं और आज हमेशे की तरह हमारे साथ जो personality है मेरे एक बहुत ही अच्छे दरीना दोस्तों में से उनका शिमार किया जाता है पाकसान के नामवर अगर हम एक सोशली वर्क के हसाब से उनकी खित्माद देखें तो बहुत जादा है नेशनली भी इंटरनेशनल भी अगर मैं तोड़ फैर था जो उनकी पहचान था वो था रोटरी रोटरी इंटरनेशनल क्लब के प्रेजिडेंट रही है और आर आई कंवेंशन फर ट्रंटो यानि के रोटरी इंटरनेशनल कंवेंशन के चेर्मन रही है इसके लावा वो CEO है जी फ्रेंट टैक कंसलिटिंग के ये पाकसान का WER एक टेकनॉलोजी का एक अदारा ऐसा है वो नही नही इनवیशन लेकर आरे हैं incident क्या क्या चीजें लेकर आ रहे हैं कौन कौन से software कौन कौन से application इसके बड़े बात करें उसके बात करें कि उनके साथ tech के हवाले से और इसके लगा वो एक और project ह का सोशल CSR के हवाले से है जो बड़ा इंटरेसिंग है आज कल वो जिस प्रोजेक्ट के ओपर काम करें हैं ग्रीन ग्रोध पाकिस्तान है यह अपने नाम ही की तरह बहुत जादा ग्रीन है उसमें क्या ऐसी इंपॉर्टन बात है या क्या इसकी खूबिया है इस प्रोजेक्ट की और इसमें वो स्पेशली डीजनल कॉनेक्टिविटी के हवाले से क्या कर रहे हैं इसको पर हम बात करेंगे जी हाँ आप पहचान के होगे और मैं हैलमन का नाम भी ले लूँ साजित इकबाल साब साब साजित इकबाल साब मेरे साथ मजूद है जो इंटरनेशनल एक साजित इकबाल साब मेरे साथ मजूद है और खौब इस सफर में आज मैंन को कुशाम देद कर उए उमीद है कि हमेशे की तरह ये इपिसोड भी इन्टरस्टिक होगी तो मेरे साथ रहिए का जी ऐसलाम अलेकुम साजित इकबाल साब वलकम टू माई शो खौब इस सफर में पावर इसकिसमती आज 1-1-2 जो एपिसोड होने जा रही है और ये चार सारे चार साल का सफर है उसमें आज आज आप हमारे गेस्ट हैं तो मैं वार्म वेलकम करता हूँ आपको जणाब तो सबसे पहले मैं बात करूंगा ये जो आज कल आपका ये प्रोजेक्ट जिसको पर काम करें ह क्या हो जिसकी जरूरत भी आज कल सुसाइटी को ठीक है और ग्रीन ग्रॉथ पाकिस्तान ये थोड़ा सा डिटेयर में बताईएगा कि ग्रीन ग्रॉथ पाकिस्तान है क्या इसका कॉंसेप्ट क्या है और इसको आप किस तरह से देखती है इस बेबी को प्लीज सबसे पहले तो शाहिस साब थैंक यू वे मच्च मैं आपका बहुत शुकर गुजार हूँ कि आपने मुझे इस कामिल समझा कि मैं कुछ ऐसा अपनी काम और अपने सोच के मताबिक आप से शेयर करो ता कि मेरी पबलिक तक मेरे सुसाइटी में मेरी बातें पहुंच सकें और ये जो या बने हैं तो इसके लिए मैं आपका सबसे पहले शुकर गुजार हूँ सेकंड जो ग्रीन ग्रोथ पाकिस्तान है तो कलर से लगता है शायद ये ओली पौद्दे लगाने का को काम है या ग्रीन अन्वाइरमेंट का काम है असल में इसके बेक्रांड में ग्रीन ग्रोथ जब हमने इसका नाम रखा तो ये था ग्रीन से मरे मुराथ थी प्रोस्पेरिटी ग्रीन ग्रोथ का एक पार्ट है कि ये अन्वाइरमेंट पे काम करती है और इसमें मुझे कहते हुए फखर महसूस होता है कि बेल्ट अंड रोड प्रोग्रेम जो चाइना ने सी पैक शुरू किया उसमें 38 कंट्रीज उस बेल्ट अंड रोड पे जो आ रहे हैं उन लोगों को चाइना में जब इन्वाइट किया गया कि ग्रीन ड्वेल्मेंट पे किस तरह काम किया जाएगा क्यूंकि ये जो सी पैक है इस पे 19-19 इंडिस्टियल जोन बनने जा रहे हैं और उससे हमारा अन्वाइर्मेंट खराब होने का भी खत्शा है डिवेल्मेंट अपनी जगा है लेकिन अन्वाइर्मेंट वो सबसे जह इंपॉर्टिल है तो बेल्ट अंड रोड इनिशिटिव प्रोग्रेम के तहत उन्होंने 38 कंट्रीज के लोगों को बीजिंग में बड़े फखर से आप से शेयर करता हूं को पाकिस्तान को मैंने रिप्रीजेंट किया अच्छा तो हम वहां रहें बहुत सारे कंट्रीज के लोग थे कहां रहें हम सेवन डेज बीजिंग रहें और सेवन डे हम वुशी में रहें और सेवन डेज हम निंजिंग में रहें और हमने उनका सारा सेटड़ देखा कि किस तरह चाहिना ने अपने आपको पॉलुशन फ्री किया तो ये एक अन्वायर्मेंट का पॉर्शन है जिस पे ग्रीन करोथ काम करती है ग्रीन करोथ पिछले बाईस साल से नियूट्रेशन अवेरनेस में काम कर रही है जब आई थी जो बहुत सुक्सेस्फुल गई जिसमें हमने नियूट्रेशन अवेरनेस के बारे में बताया कि ता कि हम हमारे जो बच्चे हैं आगे वो स्टेंटिंग ग्रोथ में जा रहे हैं वो सही से डिवेल्प अपने माइंड को निकर पा रहे तो हमने उस वकत बाईस साल पहले हमने यह वाग करवाई यह यह और हमने लोगों में अवेरनस क्रियेट की कि आने वाले वक्त में हमारी जो नए जिनरेशन है और वो वीक पैदा हो रही है क्योंके पेरेंट्स जो है ना इसका ख्याल नहीं रख रहें कि वालदा में डेफिशनसी होती है जिंग की वेरी इंपॉर्टन है कि उसमें उसका ब्रेन डिवेल्प होता है तो हमने कहा कि वन थाजन डे में शादी जब की जाती है तो बच्चे और बच्ची को ट्रेंड किया जाएं कि वो अपनी फीजिकली भी टेस्ट करें ताकि उनमें को डेफिशनसी ना हो जिंग की डेफिश अज से इतने साल पहले मुझे हरानगी है कि जो सिक्योर्टी पे एस सेचो वाक में थे तो वो मुझे पूछ रहे थे सार ये नियूट्रेशन होता क्या है तो फिर हमने और पाकसान जैसी इंवार्मेंट में रहे के लोगों कोई वेड़ ड़ नितिन क्या है या ग्रोध क्य या जिस तरफ आपका इशार है जा पर आप काम करें जिस सेक्टर में काने स्पेचली यह बड़ा इंपोर्टर निक क्योंकि एक मा सेहतमन मा होगी तो एक सोसाइटी का चुके वो पार्ट एक अच्छी सोसाइटी बनेंगी वो एक अच्छा बच्चा जब लेकर दुए में तो एक अच्छी कौम बनेगी तो जब वहाँ परी प्राब्लम होगी में तो आप तो बहुत अच्छा काम बलकर यह जब एक बच्चा का ब्रेन पूरी तरह डिवेल्प नहीं होता तो उसका सुसाइटी में बीहेवियर भी अच्छा नहीं होता तो निउटेशन के बाद ग निउ जिनरेशन को आना चाहिए वोलेंटिरिस्म का कॉंसेप्ट जो है ना आप सुनेंगे तो आपको अच्छा लगेगा कि इसकी एकस्प्लेनेशन शायद फर्स टाइम हो रही है मैं बड़ी बात करने लगा हूं फर्स टाइम जो मैं करता रहता हूं कि अल्ला परवर्द बी है क्योंकि अल्ला ने आपको ये भी अनायत की है और माल जो है वो आपका शौर भी है एक जैसा शौर नहीं दिया जिन लोगों को अल्ला ने ज्यादा दिया है उन्होंने शौर भी शेयर करना है तो मैं कहता हूं कि माल तो टू पॉइंट फाइपसंट हूआ अब आप ह आपने वॉलेंटियर वग करना है एक डॉक्टर ने नौ दिन फ्री पिशन्स है तो सब्सक्राइब पाकसानी जैसे इन इन्वाइटमेंट पे रहते हुए विदाउट ऐनी यानी के ये कोई मुश्कल नहीं है आपने अपने पूरे साल में नौ दिन काम करना है आठ गंटे का है और नौ दिन है आपका दिल करें आप संडे को एक गंट है देख ले आप मुझे शाहिसाब बताईए कि एक डॉक्टर जो क्लिनिक पे है दो हजार फीस लेता है या पांच हर दस मरीजों के बाद एक मरीज को मुफ्त देख लेगा उसकी एकनोमिक्स में कितना का फरक ठीक है तो ये वोलेंटिरिजम है एक टीचर है वो स्कूल में पढ़ाता है अगर वो पांच बच्चों को ये इतनी ज्यादा यूनिवरस्टीज और कॉलिजिज हैं मैं इनसे आपकी तुस्थे से रिक्वेस्ट भी करता हूँ कलास के पीछे अगर पांच बच्चे फ्री बैट जाएंगे तो कितना फरक बढ़ जाएगा आपके चालिस बच्चे हैं पचास हजार एक से आफीस ले रहे हैं तो तीन बच्चों से क्या हो जेगा तो ये वोलेंटिरिजम सी एसार इसमें हमने बहुत ही कोशिश की अब बैसार इसको एकनॉमिक एक फेक्टर आप से करता हूं कि अगर मेरे जैसा गरीब बंदा जो है उसकी एक दिन की कॉस्ट एक हजार रपया है तो नौ दिन की नौ हजार इसका मतलब मुझे नौ हजार रपया कंटिब्यूट करना है कैश की सूरत में नहीं वरक की सूरत में तो जो हम इंटरनेशनल एक्चुल ला है बना कि जो लौ है कि हर बंदा 72 आर्ज हर बच्चा जो हना 72 आर वलेंटिया वरक करें यह 72 आर टू पाइंट फाइपर संट सकात से लिया गया है क्योंके नाइन डेस और एट आवर्स नाइन मल्टिप्लाइबाइब यह 72 आर्ज काम करना है आपने तो आप देखें मैंने 9000 का कं किया अगर मैंने 9 दिन फ्री काम किया आपके एक लाक रपे अगर एक दिन का है तो आपने 9000 का किया आप मुझे पताएं 110 विलियन पाकिस्तान के लोग काम करते हैं और सारे के सारे अगर एक हजार से भी लगा लें 500 से भी लगा लें काम करें तो GDP को सालाना कितनी सपोर्ट कि वाशट पी провτά एको साफ़ सहा रपे, कितो है अर्मचरा कितना इस तरह कह तो असलामी माश्ये का रूल बता रहे हैं अब piùी मारे जो अब ट्रीन कर्या कर यह जा है पर आप काम बटाएं हमने न इस पर नी जमकरिशन आवेर नस पर काम किया आपने अटिरिशन आविटि तो ये green growth के major areas हैं जिसमें हम काम करते हैं हम बहुत ज्यादा इसमें ना funds involved नहीं करते हैं क्योंके पाकिस्तान में रहते हुए एक concept आता है कि जो NGOs हैं वो शायद पैसे का plus minus करती हैं तो हम कोई इस तरह के tangible चीज़ों में नहीं जाते हैं हम सिर्फ awareness करें सर इसके उपर बजीद बात होगी क्योंके ये बड़ा एक sensitive issue है NGO's के हवाले से आजकर पाकिस्तान में बना हुए है लेकिन इस वक्त मुझे ब्रेक लेनी है एक smart से ब्रेक जी नाजिन आप देखे रहे हैं साजीद इकबाल साभ मेरे साथ मेरे साथ मजूद है ग्रीन ग्रोथ के ओपर बहात हो रही है पाकिस्तान की बात है जहां पाकिस्तान की बात हो तो वहां पर CSR की बात होना जरूरी है इस वक्त हम लेते हैं समार साथ ब्रेक और मिलते हैं after this shot पर मैं फौरी तोर पे देख के काम ने करता है मैं उसकी need assessment करता हूं जैसा कि आज नीड असेस्मेंट करने के बाद रिजल्ट निकला कि मेरे मुलक में दो चीज़ों पे वार फूटिंग पे काम करना चाहिए वालकम बैग नाजिन खुआबो से तबीज तक मेड इन पाकिस्तान, ब्लीव इन पाकिस्तान के कॉंसेप्ट के साथ पावर बाई मॉडल स्ट्रिल गूर्प अपनीज साजी दिखबाल साब मुश्कराता हुआ चेरा पाकिस्तान के एक बड़ा नाम हमारे साथ मजूद है जिन्होंने पाकिस्तान को मेशे कुछ ना कुछ देने की कोशिश की है जी साजी साब आप सीयो भी है फ्रेंट टैक कंसल्टिंग की इबड़ा नजबर दस्ता बड़ा अट्रैक्टिव सा नियम है फ्रेंट टैक्ट तो टेक्नोलोजी बेस कंपनिया यह तोड़ा साथ बगाईये इसका बैक बाईगरूड के और लोग क्या का रहे हैं यानिके आइटी के हवाले से और जिसरा आप आफ दी रिकार्ट बता रहे थे इसमें और भी बहुत मास्टर मांड़िट लोग हैं इस और अर्कनेजिशन में और मुझे अमीद है कि ये पाकिसान के बड़े कंपनियों में से कंपनी इसका शिमार किया जाएगा इंशाला आने वाले द कि इसमें जो टीम है काम करने वाली वो डावर्सिफाइज से एरिया से है और वो एक रिच परफाइल की हामिल है वो उनका बहुत रिच परफाइल है अपने लाइफ में तो इंशाला हम लोगों ने बैठके ये एक कंपनी की बनियाद रखी है अच्छ जहां तक तो गैप अनेलिसिज और नीड असेस्मेंट बेस काम हमेशा एक करने की में नकोशिश की है मैं फौरी तोर पे देख के काम ने करता हूं जैसा के आज नीड असेस्मेंट करने के बाद रिजल्ट निकला के मेरे मुलक में दो चीज़ों पे वार फूटिंग पे काम करना चा एक तो हमें डॉलर्स का रेंजमेंट करना चाहिए किस तरह से डॉलर कठा करें सेकंड 65 परसंट जो हमारी यूथ है अनिम्प्लाइमेंट की तरफ है और ये दो चीजें नीड असेस्मेंट में आई कि ये दो बड़ी इंपॉर्टन है इस पे हमें काम करने की जरूरत है तो हमने इस नीड असेस्मेंट करने के बाद इस पे वर्क शुरू किया अब आप देखें इतने इंटर्वियूज आप मैं तो कुछ भी नहीं बड़े बड़े लोगों के आपने इंटर्वियू किये हैं तो आप देखें कि 65 परसंट यूथ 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 का नारा लगा रह 18 एर्स ओल्ड से आगे कदम रखता है वो ड्रीमिंग करता है उसके खाब है और अब उसके खाब जब टूटेंगे और वो सीवी लेके दर बदर फिरेगा तो वो नफसियाती मरीज बनेगा तो अगर ये इतनी ताकतवर हमारा पोर्शन 65 परसंट यूथ अगर जी हमने इसक मिया शामिल हूं हमने अगर कोई ज्याती की हैं और कर रहे हैं तो हम यूट से कर रहे हैं क्योंकि हम उनको अपर चुनिटी नहीं दे रहे हैं यूunde हम उनके खौऽ नही पूरे होने दे रहे हैं तो ऑने हो हमने इस पे एक अपने दा क्यूंकर वो यह अर्नाटे रिवउम एम ना गौर्मेंट में हैं ना हमारा कोई बस चलता है लेकिन हम पाकिस्तान को बेटर करने में अपना हक जरूर अदा करते रहें हमने सारे एक एक कॉंपनी बनाई है वाली जो इस पे हम इंटरनेशनल कॉंपनीज को ओन-लाइन एम्प्लाइम्मिंट दे रहे हैं पाकिस्तान अमेरिकन, कनेडियन, और अस्ट्रेलियन गॉंपनीज बड़ी बड़ी कॉंपनीज से हमने सेल्स एंड मार्केटिंग से अप्रोच की है और अप्रोच करके उनको का है कि हम आपको पाकिस्तान से इंप्लाइमेंट देते और आप उनलाइन इनके साथ कॉंट्रेक्ट करें सर इस में सबसे यह सिर्टल एक और यह सिर्टल मार्केटिंग की आती है वो कहते हैं हमें डिजिटल मारकेटिंग केलिए लोग चाहिए तो आप देखें एक तो गार बेठे बेठे इंप्लाइमेंट बच्चे जब बच्ची को मिल गई और दूसरा जब उसकी सेलरी वहां से आएगी तो डॉलर आ गए पाकसान का वो इशू दो हमने नीड असेस्मेंट में इशू के सामने आये थे हमने दोनों पे काम किया और हम पाकिस्तान में इस पे रोल अदा करने जा रहे हैं एक तो हम डॉलर मगवाने पे और दूसरा हम इंप्लाइमेंट जब यह तो बहुत बड़ा काम है यह तो पाकसान का आप समझे के सुलूशन जो है वो यही है इस चीज में अच्छा इसमें कोई कामियाभी भी तक कुछ स सेक्स स्टोरी ऐसी आप शेयर कर सकते हैं इसमें इसमें सार अभी हमारी जेपी मौगन बैंक से बात हो रही है इन्शाला तला उनके साथ हमारी डील वरी क्लोस है और अगर फाइनल हो जाती है अला तला खैर करे तो हम उनको 200 के करीब पाकिस्तान जेंगी यह कहा का बैंक है यह हमने तो इसको होंग कॉंग से अपरोच किया है और और अवराल यह बहुत सरे कंट्रीज में बेस्ट है अच्छा इसी तरह अभी तक हमने एक अच्छी फिगर है जिसको हम एंप्लाइमेंट के लिए उनके साथ कॉंट्रेक्ट करवा चुके हैं ठीक है यह हमारी जो सिस इसको हैं वह हम् कॉंग बेस्ट है इसका नाम है विर्चौञ वर्क फोर्च लिप्टट इड़िट झो नामसे जाहिर है नामसे नामसेज जाहिए उर्क्राइटिंग का स्टाफ है जो दुनिया में पूरे टॉरंटो और USA और इदर मार्केटिंग करता है और लोगों को उन करा जी होगा कि हमारे लोगों को मुलक से बाहर नी जाना पड़ेगा तो फरंट टेक का जो पहला अबजेक्टिव है और इस पे हम काफी हद तक काम कर चुके हैं और सक्सेस्फुली इंप्लाइमेंट लोगों को दे भी चुके हैं यह आई सब्सक्राइब को तो जो आप करने जा आई जो करें और अरड़ी आप देखे हैं अबर इंडिया कि अगर भारत की तो उनकी एट आट एक्सपॉर्ट देखे कहां पर है और क्योंके वह पर यानि कि वह पर रहां पर यारी का वह पर प्रूर्ट पड़ती है उनकी एर करें तो I think these are 14 to 15% अलाग के पाकिसान तो 4th largest for freelancer marketing इस वकत है लेकिन फिर भी तुक है भारत का इंडिया को वालियम बढ़ है और उनकी जो ड्रेक्शन है वो सोचते है जो पॉलिसी है उनकी IT के वह बहुत कलियर है यही बज़ा देख लिए आपके चाहिए वो उसमें देख ल हमारे हाँ अगर आप इस तरह का काम कह रहे हैं तो मैं समझ तो इसे एक नेशन जो जहां पर एक लोगों को ड्रीम्स कुछ करने का तो वो बड़ा आप बारिश का पहला कतरा सापित होंगे और आप जैसे लोग अलहमदोलिल्ला शाह साब यह जो हमने स्टार्ट लिया है इ तो कल हमने एक गंटा तकरीबन मीटिंग करने के बाद हम सिस्को की कुछ अकैडमीज हैं और यहां कुछ अकैडमीज को एक्टिव कर रहे हैं ताके हम उस प्रॉबलम को सॉल्व करें वो प्रॉबलम ही आ रहा है कि हमें जो यहां से इंप्लाइमेंट जिनेरेट करनी है उन सार में बहुत सारी चीज़े हैं एचिच्ट्यूट भी इदर एधर एधर एजूकेशन का भी आए फिर हम बहुत सारी रिजनिंग में चले जाते हैं कि वो मेरा सारदर्द कर रहा यह वो तो वहां क्योंके एक प्लैन किया है कि हम यूद को शौर्ट ट्रेनिंग दें ताके यह सकसेस्फुल इंप्लाइब चले हौसली यह बहुत अच्छा काम है और मेरी बास्विशी साहाँ साथ साजी सब आपको काम आप तरे गोंके यह पाकिस्तान का काम है आप पाकिस्तान के लिए जो भी कोई अच्छा सोचे का डेफिनिटी वह स्की अपनी तो इसमें काम य ये पिसोड बहुत अच्छी इंट्रस्टिंग होगी आपके लिए मुझे इस वक्त एक स्मार सा ब्रेक लेते हैं मिलते हैं आफर दिस शाट ब्रेक और एक्चेंज प्रोग्राम करें आपको लाहॉर के लावा मैं कैपिटल की एक्जेमपल देता हूं सर लाहॉर के लावा इसलामाबाद इस वक्त आठ सिटी के साथ सिस्टर सिटी डेकलरेशन साइन कर चुका है वेल्कम बेक नाजरीन, ख्वाब से तबीर तक इस सफर में साजित इकबाल साभ मेरे साथ मजूद है जी साजित साजित साभ आप आप पाकस्तानियों के लिए कुछ और प्लीज फ्रंट एक पे हमने जो सेकंड प्रोजेक्ट लाँच किया है वो है गलोबल रीजनल कुनेक्टिविटी इसमें हमने जो मॉडल है वो है अल्रेडी एक्जिस्ट करता है वो है सिस्टर सिटी प्रोग्रेम सिस्टर सिटीज प्रोग्रम यह क्या है तो यूनाइटी नेशन ने इसको अलाउ किया हुआ है कि कोई भी मिलते जुलते किसी कंड दो कंट्रीज के सिटी आपस में सिस्टर सिटी डेकलेरेशन साइन कर सकते हैं और सिस्टर सिटी डेकलेरेशन साइन करने के बाद वो एक दूसरे से बहुत कुछ लर्न कर सकते हैं सपोर्ट कर सकते हैं एक दूसरे की और एकनॉमिकली कल्चर वाइज एक्सचेंज प्रोग्राम कर सकते हैं तो इसका भी एक जब मैं ग्रीन डिवेल्मेंट के सिलसले में आराई उदर गया हूं बेल्ट एंड रोड पे तो वुशी एक सिटी है वुशी चाइना का रिचेस्ट सिटी है और मेजर कंटिबिशन है उसकी जीडी पी आफ चाइना में और एकोलोजिकल सिटी है इतना है कि लोग वहां रहने आते हैं चंद दिन गुजारने और वुशी के जो मेर हैं उन्होंने हमें डिनर पे इन्वाइट किया तमाम कंट्रीज के रिप्रिजेंटिटिव को तो हर टेबल पे फ्लैग लगे हुए थे तो मेरे टेबल पे जैसे पाकिस्तान का फ्लैग था तो जब वो हर टेबल पे होस्ट मेर सब जा रहे थे थैंक यू कहने के लिए तो मेरे पास आये तो उन्होंने का के ओल आर माई फ्रेंड्स बट यू आर माई ब्रदर तो मैंने उनको का कि कोई बाइचरा नहीं है आप एक साफसुतर शेर में रह रहे हैं मैं लहोर से एक प्लूटेट सिटी में रहता हूं मेरा और आपका क्या बाइचारा आपने तो अपने बाइचारा आपने पाई का ख्याल नी रखा कि वो उदर है उसने इस बात को पिक किया अपने डारेक्टर्स को बलाया और उन्होंने एक स्पेशल एक्स्क्लूसिव मीटिंग बेल्ट और वुशी को सिस्टर सिटी डेकलेरेशन में साइन कर दें दोनों शहर आपस में तो मैं आपकी जिम्मादारी लेता हूं को मैं लहोर को प्लूटेड फ्री कर दूगा वाँ इंटरस्टिंग मैंने का उसने का हम फिर ये कर देंगे ये कर देंगे ये कर देंगे इवन उन् के क्रीब के टेंडर गिफ्ट देंगे जिस दिन आप डेक्रेरिशन हमारे साथ साइन करेंगे मैं वापिस आके अपरोच किया तो यहां पर फिर वही रैट टेपिजम तो जब मैंने बुजदार साब के किसी के थरू प्रिंसिपल साब तक अपरोच किया तो उनने का कि हमें व एफर्ट्स के बावजूद लहोर और वुशी सिस्टर सिटी डेकलिरेशन में नहीं जा सब जिसका ना एग्रिमेंट का मटीरियल ड्राफ्ट भी रेडी है और चीफ मिनिस्टर साब से समरी भी अपरोवड है तमाम डिपार्टमेंट से मगर हम इस इनिशिटी में तो हमने स इन शेहरों ने ज्यादा तरक्य की है जो दुनिया के दूसरे सिटी के साथ सिस्टर सिटी में थी तो जब हम चाइना हैं तो चाइना आज कल फुली तूर पर काम कर रहा हूने एक डिपार्टमेंट बना दिया हर शेहर का वो कोशशिक ररा दुनिया के 10-10 बारा बारा पार 15-15 शेरों के साथ सिस्टर सिटी डेक्लेरेशन साइन करें और एक्चेंज प्रोग्राम करें आपको लाहूर के अलावा मैं केपिटल की एक्जेम्पल देता हैं सर लाहूर के अलावा इसलामाबाद इस वक्त आठ सिटीज के साथ सिस्टर सिटी डेक्लेरेशन साइन कर चुका गुट गुट मेडरेड वीनस मगर अब इससे बेनिफिट नहीं लिया जा रहा है यह निक इंपलिमेंट नहीं हुआ है इस एक एक्जेंपल मैं अभी एक पिछले दिनों में लेक्चर में कह रहा था कि आप इसलामबाद की युनिवस्टी जो है वो मेडरेड की के आपके पास पढ़ें और 20-25 इनके उधर पढ़ें कोई एक्स्ट्रा चार्जिस नहीं आप इनसे फीस ले लें वो उनसे फीस ले लें बार्टर सिस्टम होगा इसी तरह आप कल्चर चेंज के प्रोग्रम करें ट्रेड के करें चैंबर्स हैं आर्ट सिटी के चैंबर और हम चैंबर एक दिन मिलें तो हम एक दूसरे से सीखेंगे एक दूसरे से हमारा एक सपॉयर बड़ा होगा हम लर्निंग हो वगी तो हमने इस ऑफें फोकस किया हुआ है गवर्मेंन्ट को दूसरे लोगों को हम एड्यूकर कर रहे हैं तो हम सिस्टर सिटी प्रोग्राम के तह यह तो बहुत कमाल का इनिशेटिव होगा आपका और आइडिया भी बड़ा जबरदस्त है अगर यह हो जाए तो नौन रोट पाकिसान और उस्पेशली लाहुर के अगर बात करें जैसे आपने का पॉलिशन के हसाब से भी यह सब चीज़ एक टोटी चेंज हो जेगी इंवा आरवा बन ही जाएगा ठीक है तो यह वही चीज है आखरी बात जो मैं तुके टाइम की चोई से किलत भी है आपने रोटरी के लिए बहुत काम किया है ठीक है इस्पेशली आर आई कंवेंशन जो हुआ था टरंटो में वह इंटरनेशनली वह फेम ता उसमें तो थोड़ा स कुछ रोटरी के वाले से और अभी आपने रोटरी से थोड़ा सा किनारा कशी क्यों कर दी है यह बड़ा जूर्टी आपको रोटरी इसकी बड़ी और इसकी बनियादें जो इसके प्रिंसिपल्स हैं वह बहुत ही ज्यादा मसबूत और सुसाइटी के लिए जरूरत है उसक हैं तो इसके टोटल पूरी वर्ड में वन पॉइंट फूर मिलियन मेंबर्स हैं तो डिफरेंट कंट्री में डिफरेंट सिटी में रोटरी के कलब हैं तो यह एन्वली किसी न किसी कंट्री में के किसी शहर में हर साल अलाग से इकते हैं और शाय साब आपको हरांगी होगी क करीब बनाता है एक लाख तो डेफिनेट दुनिया से दुनिया से अच्छा वो इतना बड़ा एक गैदरिंग होती है वो भी जैसे में पीछे जिकर करा था सिस्टर सिटी का वो भी एक ऐसा प्लेटफर्म है जिसे आप जैपनीज से मिलके सीखते हैं जाइनीज से सीखते हैं तो आप वहां किसी भी कंट्री के फरेंडशिप करि Eigen करें तो वो सारी फरेंडशिप करियेड़ करें और फरेंडशिप कर मिलने का मकसद ट्रेड है और सोशल वेलफिया है आप एक दूसरे को जाने कल्चर को जाने तो मैं समझता हूँ कि इस से अच्छी और्गिनाइज़िशन है और बेस्ट वर्क नहीं है तो मुझे भी मौका मिला ये 2018 में चूंके ये कन्वेंशन कोवर्ट से पहले टॉरंटो हो रहा था तो रोटरी की लीडर्शिप ने मुझे जिम्मधारी दी कि आप इस कन्वेंशन के पाकिस्तान में आराई कन्वेंशन के चेर्मेन है तो मुझे इसमें बहुत को सीखने को मिला और हमने इस कन्वेंशन में इस से पहले इटलांटा में था तो इटलांटा में भी मैं ट्रेनिंग के लिए इस कन्वेंशन में गया था क्योंके अगले साल मेरी ये जिम्मादारी थी तो मैं जब एटलांटा गया तो वहां रोट्री ने मुझे बहुत कुछ सिखाया कि किस तरह से यह सब कुछ करना है तो अभी भी हम छोटे मोटे अवेरनस के हवाले से सेमिनार कॉनफरंसिज करते हैं तो आप यकीन जाने कि एक लाख बंदे का करने के बाद यहां हमें पांच सो हजार की कुछ होता है कुछ आइडिया भी नहीं होता हम ऐसे कर लेते हैं यानि कि इतना एक स्पीरिया स्वास की तो यानि कि मैनेज़ लोगों में उसके और एक नाम है रोट्री का तो वो शायद वाकिया ली बार ठीक है को चीज़े असानी से हो जाती है तो चीज़े तो मैंने रोट्री से इसलिए नहीं इदर हुआ क्योंकि टाइम की वज़ा से मैं अपना जिस्टिफाई नहीं कर पा रहा था अपनी एसाइन्मेंट टाइम नहीं दे पा रहा था मैं लहौर से हूँ लेकर इसलामबाद मुझे पी टी आई की लीडर्शिप ने इन्वाइट किया था और फिर हमने वहाँ इंसाफ वेलफेर विंग बनाई फिर हमने वहाँ पी टी आई में फर्स टाइम हमने कपैस्टि बिल्डिंग प्रोग्राम शुरू किया है जिसमें ह अपने हलके के लोगों को अंगेज कैसे करना है तो यह पीटे की हुबी है वैसे वो कर लेते हैं यह फर्स टाइम ऐसा हुआ है कि पार्टी के अंदर मैंने इसलामबाद में जा के यह रैगूलर ट्रेनिंग प्रोग्राम किया और बहुत सारे इसलामबाद क्लाब में हमने प्रोग्राम किये और इंसाफ वैलफेर विंग को स्टेब्लिश किया डिवेעל किया इस पर प्रोजेक्ट बनाए इससमें नूट्रेशिन के हवाले से प्रोजेक्ट बनाए इसने एसास प्रोग्राम के जो मै覺ें दी इनको डेटा बेज में स्पोर्ट किया तो इस आसाइन्म तो थोड़ा रोट्री अग्णोर होने लग गई वो टाइम की वज़ाशा है चले है साजेद इकबाल सब यकीन मनगे कि वही लिए बाद दूबारा कहूंगा कि टाइम की थोड़ी सी बंदिश है अदर्वाइस अभी आप से जानने और आपके अंदर से नकालने करी वे बत ब परसादरा से और आपके कामों से और इस पैसलिए ग्रीन ग्रॉथ पाकिस्तान जो आप कर रहे हैं तो मेरे और मेरे दारी की विश है कि हम से जो हो सका एशिंट्रेड टीवी के हवाले से हम आपका ये मैसेज और आपकी हर कंपेइन का पार्ट बनते हुए इसको जितना को स क्योंकि ये पाकिस्तान के लिए ये मेरे लिए और आपके लिए नहीं है तो जहां पाकिस्तान के लिए होगा तो वहां पर एशिंट्रेड जरूर होगा तो सार इसके साथ मुझे आप इजाज़त दीजिए और इन्शाला मुझे अमीद है कि एक ने सफर में फिर आप से जी नाजर आप देख रहे थे हुआब से तवीरता का यह सफ और राज साजिर एकवाल साभ मेरे साथ मेरे साथ बचूद थे अपने जितने वी प्रोजेक्स उन्हें आप से डिसकूस की या शियर किये वह पाकिसान के और पाकिसानियों के लिए कितने इंपॉर्टेड़ है बेसिकली इशिन ट्रे टीवी का मकसद भी यही है कि हम साफ्ट इमिज के लिए काम जो कर रहे हैं कि दुनिया को बताएं कि वी आर यूनेटिट और हम जो सूचते हैं हमारी एक नैशनल अप्रोज तो है लेकिन हम अपने मुलक के लिए कितने संसियर हैं इसके साथ आप मुझे अगले सफर में अगले महमान तक के लिए जाज़त दीचिए पाकिस्तान सिंदाबाद मैं अपनी गुरिया रानिक सर में तेल डाल दूँ सारी दुनिया के पेरेंट्स अपने बच्चों की हेल्प करते हैं कि वो बाहर जाके सेटल हो सकें और हमारे आ मुहबद का मतलब है सर में तेल डाल दूँ चल अपा के पास इतने पैसे अब आपने घर कर पेश्टी जहां रिष्टे कमजोर हो जाए वहां घर प्रूट जाते है ऐसे टूटे हुए घर का मुझे क्या करना है आप ज़रा रिष्टों को मजबूत कीजिए घर की दीवारों और चटों को तो हम मजबूत बनाए ली देंगे मॉडिल स्टील आओ एक मजबूत घर बनाते है